रसराज रस एक बहुमूल्य आयुर्वेदिक रसायन औषधि होती है, आपके शरीर में ताकत लाने वाली होती है। इसमें स्वर्ण भस्म होती है, यानी इसमें सोने की भस्म होती है, इसमें रजत भस्म होती है, यानी इसमें चांदी की भस्म भी होती है। इसी कारण से यह अपना विशेष प्रभाव दिखाने वाली यह औषधि होती है। तो आज के इस वीडियो में हम रसराज रस के बारे में चर्चा करेंगे। हम जानेंगे कि रसराज रस के क्या-क्या फायदे हैं, किन-किन रोगों में उपयोगी है, किस तरह से इसका प्रयोग किया जा सकता है। तो रसराज रस के बारे में पूरी जानकारी के लिए वीडियो अंत तक देखिए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Prateek Agrawal, Ayurvedic consultant, Aayushman Ayurveda YouTube channel पर आपका स्वागत करता हूं। रसराज रस का जो प्रयोग है विशेष रूप से वात दोषजन्य रोगों में, यानी जो वात व्याधि होती हैं, जो विशेष रूप से वात दोषजन्य रोग होते हैं, उनमें किया जाता है। जैसे बहुत सारे लोगों को जब लकवा मार जाता है, यानी hemiplegia की शिकायत हो जाए, चाहे पैराप्लेजिया की शिकायत हो जाए या फेशियल पैरालिसिस की शिकायत हो जाए, इन तरह के सभी रोगों में इसका प्रयोग विशेष रूप से किया जाता है और विशेष रूप से उपयोगी होता है। इस तरह के रोगियों में जब ताकत शरीर की खत्म हो जाती है, उस समय रसराज रस के प्रयोग से शरीर में विशेष रूप से ताकत आती है और आपके जो hemiplegia की शिकायत होती है, यानी इस तरह की शिकायत में हाथ या पैर या कोई शरीर का विशेष अंग काम करना बंद कर देता है, उन अंगों में धीरे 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 ताकत आने लगती है और अंग धीरे धीरे काम करना फिर से शुरू करने लग जाते हैं। बहुत सारे लोगों को इस तरह की शिकायत होती है कि उनके कान में साए साए की आवाज़ आती रहती है, तो इस तरह की समस्या में भी रसराज रस का प्रयोग विशेष रूप से उपयोगी होता है। बहुत सारे लोगों का जबड़ा अकड़ जाता है या जबड़ा लॉक जॉ जिसे कहते हैं, इस तरह की भी शिकायत होती है, जबड़ा पूरा खुलता नहीं है, तो इस तरह की शिकायत में भी रसराज रस का प्रयोग विशेष रूप से उपयोगी होता है। बहुत सारे लोगों को हमेशा गर्दन में नेक रिजिडिटी रहती है, गर्दन जड़ा भी हिलाते हैं। बहुत सारे लोगों को स्पॉन्डिलाइटिस की भी शिकायत रहती है, तो इस तरह की शिकायत में मन्या स्तंभ आयुर्वेद में इसे कहा गया है, तो इस तरह की शिकायत में भी रसराज रस का प्रयोग विशेष रूप से फायदेमंद रहता है। यह सभी रोग वात रोगों के अंतर्गत आते हैं और विशेष रूप से इसका प्रयोग वात रोगों में किया जाता है, विशेष रूप से लाभदायक रहता है। हालांकि यह औषधि त्रिदोष शामक यानी वात, पित्त और कफ शामक बताई गई है, परंतु विशेष रूप से इसका जो प्रयोग है वह वात दोषजन्य रोगों में किया जाता है। इसके अलावा जो रसराज रस का प्रयोग है वह हाई ब्लड प्रेशर के रोगियों में भी विशेष रूप से फायदेमंद रहता है। यह आपके शरीर में ब्लड फ्लो को इम्प्रूव करता है, ब्लड प्रेशर को कम करने में, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में भी इसका प्रयोग विशेष रूप से उपयोगी होता है। इसके अलावा रसराज रस का प्रयोग ऐसे रोगियों में विशेष रूप से फायदेमंद होता है जिन रोगियों को बार-बार पेशाब जाने की शिकायत रहती है। जब उम्र धीरे-धीरे बढ़ने लगती है तो उस समय जो पेशाब रोकने की मांसपेशियां हैं वह धीरे-धीरे शिथिल होने लग जाती हैं और इसी कारण से बार-बार रोगी पेशाब की तरफ भागने लगता है। बहुत सारे रोगी इस तरह की कंडीशन में भी पहुंच जाते हैं जिनका पेशाब निकल भी जाता है, तो उस समय की स्थिति में पेशाब की नसों को ताकत देने के लिए यह ओवरऑल शरीर की सारी नसों को ताकत देने वाला होता है और विशेष रूप से मूत्राशय की नसों को ताकत देने के लिए इसका प्रयोग विशेष रूप से उपयोगी रहता है। यह औषधि धातु वर्धक होती है, आपकी सातों धातुओं को बढ़ाने वाली होती है। रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा और शुक्र, इन सातों धातुओं का पोषण करने वाली यह औषधि होती है। इसी कारण से यह आपके शरीर में नई जान डालने वाली, स्टेमिना बढ़ाने वाली यह औषधि होती है। इसमें विशेष रूप से जो स्वर्ण भस्म होती है, जो रजत भस्म होती है, इन्हीं के कारण यह विशेष रूप से ज़्यादा कारगर होती है और विशेष रूप से ज़्यादा असर दिखाने वाली यह औषधि होती है। इसका प्रयोग वाजीकरण के लिए भी किया जाता है। इसमें अश्वगंधा होती है, इसमें लौंग होती है, इसमें जायफल, जावित्री होती हैं, जिनके कारण से यह विशेष रूप से आपके शरीर में ताकत लाने वाली, स्टेमिना बढ़ाने वाली, आपके वीर्य को पुष्ट करने वाली यह औषधियाँ होती हैं, आपके लिंग में उत्तेजना बढ़ाने वाली यह औषधि होती है, जिसके कारण से जिन भी लोगों को नपुंसकता की शिकायत हो, वीर्य विकार रहते हों, इस तरह के रोगियों के लिए भी यह विशेष रूप से उपयोगी औषधि होती है। इसके अलावा यह आपके हृदय को ताकत देने वाली होती है, आपके लंग्स को ताकत देने वाली यह औषधि होती है। कुल मिला के रसायन कार्य के लिए, कुल मिला के वात दोषों के लिए, कुल मिला के शरीर में ताकत लाने के लिए इस औषधि का प्रयोग विशेष रूप से फायदेमंद होता है। अब मैं आपको बता देता हूं कि इसका प्रयोग आप किस तरह से कर सकते हैं। तो यह बताने से पहले एक आपको जानकारी भी दे देता हूं कि यदि आप फ्री आयुर्वेदिक जानकारी लगातार प्राप्त करते रहना चाहते हैं तो आप हमारे फ्री व्हाट्सएप चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो रसराज रस का जो प्रयोग है वह एक एक टैबलेट की मात्रा में किया जाता है। इसका प्रयोग दिन में दो बार करना होता है। अगर आप वात दोषजन्य रोगों में या वात व्याधि में इसका प्रयोग कर रहे हैं तो आपको इसका प्रयोग जो है शहद के साथ करना है और ऊपर से गाय का दूध पी लेना है। इस तरह से आप अगर रसराज रस का प्रयोग करेंगे, आपकी वात व्याधियों में, hemiplegia की शिकायत में, पैराप्लेजिया की शिकायत में, वात दोषजन्य रोगों में विशेष रूप से आपको काफ़ी ज़्यादा आराम मिलेगा।
अगर आप हार्ट की ताकत के लिए या अपना ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने के लिए इसका प्रयोग कर रहे हैं तो आपको एक टैबलेट रसराज रस की लेनी है। साथ में आपको 250 मिलीग्राम की मात्रा में मोती पिष्टी लेनी है। दोनों को अच्छी प्रकार से मिलाकर शहद से आप इसका प्रयोग कीजिए, आपके हार्ट में विशेष रूप से ताकत आएगी, आपका ब्लड प्रेशर भी धीरे धीरे कंट्रोल होने लगेगा। दिन में दो बार भी इसका प्रयोग आपको करना है। यदि आप वाजीकरण के लिए या वीर्य संबंधी समस्याओं में रसराज रस का प्रयोग करना चाहते हैं, आपको इसके लिए भी एक एक टैबलेट सुबह शाम प्रयोग करनी है और साथ में आपको आधा चम्मच मलाई में अच्छी प्रकार से टैबलेट को मिलाकर इस टैबलेट को चाट लेना है और ऊपर से आपको दूध पी लेना है। तो इस तरह से आप रसराज रस का प्रयोग मलाई के साथ और दूध के साथ करेंगे, आपकी वीर्य संबंधी समस्याओं में भी विशेष रूप से आराम मिलेगा। परंतु एक बात का ध्यान आपको अवश्य रखना है कि किसी भी आयुर्वेदिक औषधि का आप प्रयोग करें, किसी भी आयुर्वेदिक जड़ी बूटी का भी आप प्रयोग करें, अपने आयुर्वेदिक कंसल्टेंट से अवश्य सलाह ले लें, क्योंकि हर रोगी की स्थिति अलग अलग होती है और आयुर्वेदिक कंसल्टेंट उस रोगी की स्थिति को देखकर, उस रोगी की दोषों को देखकर जब आयुर्वेदिक औषधि का प्रयोग करेगा तो आपको निश्चित रूप से फायदा रहेगा। और यदि आप ऑनलाइन आयुर्वेदिक कंसल्टेशन हमारे द्वारा लेना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, उस लिंक पर क्लिक करके आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, रसराज रस के विषय में यह जानकारी कैसी लगी है मुझे कमेंट करके जरूर से जरूर बताइएगा। आप किन किन विषय पर वीडियो देखना चाहते हैं, किन किन मेडिसिन के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, यह भी मुझे कमेंट करके बता दीजिए। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।